शेख मेरा सवाल ये है कि मेरे वालिदैन मतलब रुपया पैसा रुपया मांगते हैं शेख, क्या किया जाए?
जी।
क्या मांगते हैं शेख?
रुपया माँगते हैं वालिदैन?
जी, जी। मेरे वालिद वालिद साहब रुपया माँगते हैं।
वालिदैन रुपया माँग
आप कमाते हैं
जी शेख, कमाता हूँ।
तो आ, रुपया दीजिए, फिर क्या दिक्कत है अगर कमाते हैं तो।
असल मतलब मकसद ये है कि पैसा जो दूँगा तो वो बड़े भाई को पढ़ाते हैं और बड़े भाई को जो पढ़ाएँगे उन लोग बड़े सबको, तो वो लोग भी कुछ देंगे नहीं और कुछ हमारा कुछ हेल्प हेल्प भी नहीं होगा और पैसा जो देंगे घर में, फिर मुझे 5 साल 6 साल बाद जो मैं जो अलग जो हो जाऊँगा घर में घर से, तो मुझे कुछ नहीं मिलेगा घर से।
हम्म, आ, हम्म,
घर बनाने के लिए भी ज़मीन में कुछ भी नहीं मिलेगा मुझे, है ही नहीं।
आ, हम्म, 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 देखिए देखिए थोड़ी सी तफसील करनी होगी आपके सवाल के जवाब में, वो उस पर हालांकि मैं आना नहीं चाह रहा था। आ, वो तफसील ये है कि वालिदैन का जो खर्चा है वो खर्चा बेटों पर या बच्चों पर वाजिब है कुछ शर्तों के साथ। कुछ शर्तों के साथ। खर्चा से मुराद खर्चा है, एक तो होता है शौक, शौक किसी के ऊपर किसी का शौक वाजिब नहीं होता है। खर्चा से मुराद बेसिक खर्चा जिससे इंसान की जिंदगी चलती है। तो वालिदैन का खर्चा बच्चों पर वाजिब है कुछ शर्तों के साथ। पहली शर्त यह है कि वालिदैन को वालिदैन जरूरतमंद हों। जैसे वालिदैन के पास माशाअल्लाह लाखों में उनके अपने पास मौजूद है, तो वो जरूरतमंद नहीं है, उनके पास अपनी प्रॉपर्टी मौजूद है। तो पहली शर्त यह है कि वालिदैन जरूरतमंद हों। दूसरी शर्त यह है कि बच्चे गनी हों। गनी से मुराद उनकी अपनी जो जरूरत है उससे जायद हो उनके पास, ऐसा नहीं हो कि बच्चे के पास है ही नहीं। तो बच्चा गनी हो, वालिदैन जरूरतमंद हो। आ, तीसरी शर्त यह है कि वालिदैन को देने से बच्चों को नुकसान ना पहुंच रहा हो, ऐसी चीज वो ना मांगे जो आपकी अपनी जरूरत है। मान लीजिए आपके पास एक साइकिल है जिससे आप ऑफिस जाते हैं, वालिद साहब करें वो साइकिल मुझे दे दो, वो आप उनको दे दोगे तो आप क्या करोगे? तो वो, वो ऐसी चीज का मुतालबा ना करें जिसको देने से आपको तकलीफ हो जाए, आपको नुकसान पहुंच जाए। ये तीन शर्तें हुई। चौथी शर्त यह है कि वालिदैन एक बच्चे से लेकर के दूसरे बच्चे को ना दें। एक बच्चे से लेकर के, जो कि बहुत सारे लोग करते हैं, एक से लेते जाएंगे दूसरे को देते जाएंगे, तो ऐसा ना हो। इन शर्तों के साथ वालिदैन का खर्चा बच्चों के ऊपर वाजिब है। अब आप देखिए कि क्या आपके वालिद साहब के पास आ, माल व दौलत है कि नहीं। अगर उनके पास है तो उन्हें नहीं मांगना चाहिए। अगर वो जरूरतमंद है या उनके पास इतना है जितने से उनकी जरूरत नहीं पूरी हो रही है, तो जो जायद है, इजाफी रकम है, वो मांगनी चाहिए आपसे और आपको देना भी चाहिए उसे। तो इन बहरहाल ये जो शर्तें मैंने जिक्र की, इन शर्तों के साथ वालिदैन का खर्चा बच्चों के ऊपर वाजिब है।
जी।
वाल <clears throat> वालिद के पास बिज़नेस भी है शेख।
जी, हाफ़िज़ फ़हीम साहब।
वालिद के पास बिज़नेस भी है, लेकिन उस बिज़नेस से पूरा नहीं हो पा रहा है।
क्या नहीं पूरा हो पा रहा है उनका खर्चा अपना?
घर का। मतलब बड़े म जी, जी, मतलब बड़े भाई को पढ़ाते हैं। अ, छोटे भाई-बहन भी हैं, उन लोगों को भी पढ़ाते हैं।
अब वो देखिए, बड़े भाई का बड़े भाई का खर्चा उनके ऊपर वाजिब नहीं है, बड़ा भाई चाहे खुद कमाए। मैंने जो खर्चे की बात की उनके अपने खर्चे का मसला है, उनका अपना खर्चा अगर पूरा नहीं हो पा रहा है अपनी प्रॉपर्टी से तो आपके ऊपर वाजिब है कि आप उन्हें दें, बल्कि
हुँ।
जी।
सिर्फ आप पर वाजिब नहीं है, आप जितने भाई हैं सब पर वाजिब है, बराबर बराबर।
जी।
जी।